दोस्तों, मैं आप सबके साथ बोल रहा हूँ यशनील और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि जो कैलोरीज होती है वो क्या चीज़ होती है, आप उसे मैनेज कैसे करते हो और वो आपको किस न्यूट्रिशन में कितना मिलता है। तो चलो आज का वीडियो शुरू करें, पर उससे पहले मैं आप सबसे कहना चाहूँगा कि अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए ताकि और लोगों को भी इसका ज्ञान प्राप्त हो सके। तो दोस्तों, सबसे पहले बात आती है कि कैलोरीज आखिर होती क्या है। तो जब भी आप कोई फ़ूड लेते हो तो उसको मेज़र करने की यूनिट, कितना फ़ूड लिया उससे कितनी एनर्जी मिल रही है। फ़ूड जब आप लेते हो उससे एनर्जी जो मिलती है, एनर्जी को, उस एनर्जी को मेज़र करने की यूनिट को हम कैलोरी कहते हैं, है ना। और अब दोस्तों बात आती है कि कैलोरी जो होती है उसे आप मैनेज कैसे कर सकते हो। तो जो कैलोरी होती है उसको मैनेज करने का बहुत ही सिंपल वे है। सबसे पहले आपको अपना मील लेना है, फूड लेना है, जिसका मतलब है एनर्जी इन, और दूसरी तरफ एनर्जी आउट, यानी आपको उस एनर्जी को कहीं पर लगाना है, कहीं पर उस एनर्जी को यूज़ करना है। अब मैं बताता हूँ, अगर आपको कैलोरी मैनेजमेंट आप नहीं करते हो तो इससे क्या हो सकता है। जब आप कैलोरी मैनेजमेंट नहीं करते हो तो कैलोरीज आपके शरीर के अंदर एक्स्ट्रा हो जाती है, जिसकी वजह से आपका फैट बढ़ता है, आपका वेट बढ़ता है, जिसकी वजह से आपको डिजीज़ भी होती है बहुत सारी, हार्ट डिजीज़, लीवर डिजीज़, है ना, या फिर बीपी की भी प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। तो इसलिए कैलोरी मैनेजमेंट करना बहुत ही ज़रूरी होता है। कैलोरी मैनेजमेंट भी बिल्कुल सही से होना चाहिए। जितना आप फूड लेते हो उतना ही मैनेज करना चाहिए, उतनी ही उस एनर्जी को उतना ही कहीं पर लगाना चाहिए। अगर उससे ज़्यादा लगाया तो आपका वेट लॉस हो जाएगा ज़्यादा। अब मैं बताता हूँ, अगर वेट आपका ज़्यादा कम हो गया अपने एवरेज से तो उससे क्या होगा। उससे भी बहुत सारी डिजीज़ हो जाती है, जैसे कि आपकी सांस फूलने लग जाती है। आपने टेन, टेन, टेन मीटर्स चले और आपकी सांस फूलने लग जाएगी, तो ये डिजीज़ भी होती है वेट लॉस से, है ना, एक्स्ट्रा वेट लॉस से। तो इसलिए जितनी ही आप एनर्जी इन करते हो उतनी ही आउट, यानी उतनी ही उस एनर्जी को कहीं पर लगाना चाहिए। जैसे आपने रात का डिनर खाया है ना, तो उसके एक दो घंटे बाद, दो बल्कि मैं कहता हूँ एक डेढ़ घंटे के बाद आपको उस एनर्जी को वेस्ट मतलब यूज़ करना चाहिए, वॉकिंग में या फिर जॉगिंग में, ऐसे आपको कहीं पर उसे यूज़ करना ही चाहिए। अब दोस्तों बात आती है कि जो आपकी कैलोरीज होती है वो आपको किस न्यूट्रिशन से कितनी आपको मिलती है कैलोरीज।
तो जो कार्बोहाइड्रेट होता है दोस्तों, एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट में आपको फोर कैलोरीज मिल जाती है। फोर ग्राम कैलोरीज है ना? और जो प्रोटीन होता है दोस्तों, उसमें भी सेम ही है ये। एक ग्राम प्रोटीन में आपको फोर ग्राम कैलोरीज मिल जाएँगी। और दोस्तों, जो फैट होता है, आपका फैट होता है, उसमें आपको सबसे ज़्यादा कैलोरीज मिलती है, नाइन कैलोरीज आपको मिल जाती है है ना? तो अभी आपको सिंपली मैंने बताया है कि जो फैट होता है उसमें सबसे ज़्यादा कैलोरीज होती है। और दोस्तों, यही तक था हमारा आज का वीडियो कि जो कैलोरीज होती हैं वो आप कैसे बर्न कर सकते हो, कैलोरी मैनेजमेंट कैसे हो सकता है, वो कैलोरी क्या होता है और किस न्यूट्रिशन में कैलोरीज कितनी मिलती है। I hope दोस्तों आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो और प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए ताकि और लोगों तक भी ये ज्ञान प्राप्त हो सके, है ना। बाय, मिलते हैं अगले वीडियो में। और आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं अगर आपको कुछ दूसरे टॉपिक चाहिए तो हम उस टॉपिक पर भी वीडियो बनाएंगे, आपको बस कमेंट करना है। Bye, stay safe, stay healthy.